तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle पे। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं bihar SSC inter level के लिए जो second inter level second exam होना है उसके लिए, जो कि फरवरी 2024 में लगभग होना संभावित है, यानी कि फरवरी महीने में ये एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकता है। तो जैसा कि अगर हम बात करें syllabus की, तो 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें 50 प्रश्न रहेंगे समान अध्ययन के, यानी जीएस से, जिसमें सामाजिक विषय और भारत और इसके पड़ोसी देश पर सवाल पूछे जाएंगे 50 नंबर के, जबकि सामान्य विज्ञान और सामान्य गणित से 50 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे। और सामान्य मानसिक क्षमता या रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग से 50 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे, यानी कुल 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। और जो ट्रेंड रहा है अब तक जो पूछा गया है, अगर हम बात करें इतिहास विषय से, तो इतिहास विषय से लगभग 15 से 20 प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें आपका प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत के इतिहास से सवाल रहते हैं, 15 से 18 या 20 मान लीजिए। भूगोल की बात करें तो भारत और विश्व का मिला के 14 या 15 प्रश्न का पूछता है। अर्थशास्त्र के एक या दो क्वेश्चन होते हैं, जबकि राज राज व्यवस्था से एक या दो क्वेश्चन होते हैं। और विज्ञान की अगर हम बात करें, विषय विज्ञान की, गणित को छोड़ दें, तो विज्ञान से लगभग 30 से 35 प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के प्रश्न शामिल होते हैं। और बिहार स्पेशल से एक से लेकर दो या तीन तक सवाल पूछे जाते हैं। और स्टैटिक जीके की अगर हम बात करें, जिसमें करंट अफेयर शामिल हो जाता है, तो लगभग, या फिर खेल शामिल हो गया, खिलाड़ी शामिल हो गया या पुरस्कार वगैरह हो गया, तो इससे पंद्रह सवाल पूछ लेते हैं। और मैथ की अगर बात करें तो दस से पंद्रह सवाल रहते हैं मैथ वाले, और पचास प्रश्न जो होते हैं वो रीजनिंग से रीजनिंग से पूछे ही जाते हैं। तो ये हो गया समान एक रूपरेखा। अगर हम बात करें पहले सवाल को, पहले सवाल को देखें अगर, जो हमें आगे सेट में लगाना है, तो पहला प्रश्न है हमारा कि भगवान बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था। चार विकल्प दिया हुआ है, राहुल, अशोक, पुतुल या हर्ष। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या होगा, नंबर एक हो जाएगा कि भगवान बुद्ध के पुत्र का नाम राहुल था। और प्रश्न नंबर दो है कि पुराणों की कुल संख्या कितनी है, दस, बारह, अठारह है या बीस। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि पुराणों की कुल संख्या जो है अठारह है। और प्रश्न नंबर तीन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का स्थान लोथल भारत के किस राज्य में स्थित है। विकल्प है राजस्थान, गुजरात, पंजाब या हरियाणा। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि गुजरात राज्य में ये स्थित है। और प्रश्न नंबर चार है कि जैन श्रद्धा के अनुसार तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, महावीर, सिद्धार्थ, पार्श्वनाथ या ऋषभ देव।
तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि जो पार्श्वनाथ थे ये जैन श्रद्धा के अनुसार जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे। और प्रश्न नंबर पाँच है कि राज तरंगिणी में कल्हण ने किस प्रदेश के इतिहास का वर्णन किया है? दक्षिण का, आंध्र प्रदेश का, कश्मीर का या इनमें से कोई नहीं? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि राजतरंगिणी में कल्हण ने कश्मीर के इतिहास का वर्णन किया है। और प्रश्न नंबर छः है कि गुलाम वंश का समय काल था, यानी गुलाम वंश का शासनकाल क्या था? 1206 से 1290 या 1290 से 1320 या 1320 से 1414 या 1414 से 1500 1451। तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर ए हो जाएगा कि 1206 से 1290 तक गुलाम वंश का समय काल था। और प्रश्न नंबर सात है कि क्विट इंडिया आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया या भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया गया? 1941 में, 1942 में, 1943 में या 1940 में? तो सही विकल्प यहाँ पे बी विकल्प हो जाएगा 1942 ईस्वी में। और प्रश्न नंबर आठ है कि हमारे संविधान में मूलभूत अधिकार की संकल्पना किस देश से ली गई है? आयरलैंड, यूएसए, यूके या कनाडा? बात कर रहा है मूलभूत अधिकार या मौलिक अधिकार की, तो ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका या यूएसए के संविधान से। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा आठवें का। और प्रश्न नंबर नौ है कि लोकसभा द्वारा पास किया हुआ संसदीय विधेयक राष्ट्रपति को उनकी अनुमति के लिए भेजा जाता है। राष्ट्रपति उस पर फिर से विचार करने हेतु उसे वापस लोकसभा को भेजता है। लोकसभा फिर से विधेयक को पास करे और राष्ट्रपति को अनुमति के लिए भेजे, तब उस राष्ट्र तब राष्ट्रपति उस विधेयक के साथ क्या करते हैं? उसकी मंजूरी दे देते हैं या पुनर्विचार के लिए विधेयक को फिर से भेज सकते हैं या सर्वोच्च न्यायालय की मदद ले सकते हैं या परिप्रेक्षा की व्यवस्था कर सकते हैं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि उनको मंजूरी देनी पड़ती है, सही विकल्प ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर दस को देखें तो प्रश्न नंबर दस है कि कौन से ग्रह को द इवनिंग स्टार के नाम से जाना जाता है, या शाम का, साँझ का तारा या भोर का तारा भी इसे कहा जाता है, शनि, शुक्र, बृहस्पति या मंगल। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि शुक्र ग्रह को द इवनिंग स्टार या द मॉर्निंग स्टार या द मॉर्निंग स्टार के नाम से भी, या साँझ के तारा या भोर के तारा नाम से शुक्र ग्रह को जाना जाता है। और प्रश्न नंबर ग्यारह है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर भ्रमण करती है, कैसे? पूरब से पश्चिम की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर, या पश्चिम से पूर्व की ओर, या दक्षिण से उत्तर की ओर। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा, पश्चिम से पूर्व की ओर। थोड़ी सी इसमें क्रम आगे पीछे हो गया है, लेकिन जो सी विकल्प है पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी जो है अपनी धुरी पर भ्रमण करती है। और प्रश्न नंबर बारह है कि मुंडक उपनिषद के शब्द सत्यमेव जयते किससे संबंधित है, यानी क्या है ये? भारत के राष्ट्रगीत से संबंधित है, भारत का राष्ट्रीय गान है, या भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि ये भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है।
मतलब प्रतीक से संबंधित है। और प्रश्न नंबर तेरह है कि उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म कौन सी घोषित हुई है? The Kashmir files, band Baaja Baaraat, Mimi या रॉकेटरी। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, रॉकेटरी। और प्रश्न नंबर चौदह है कि केवलादेव घाना बर्ड सेंचुरी कहाँ स्थित है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या असम। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि केवलादेव घाना बर्ड सेंचुरी जो है राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है। और प्रश्न नंबर पंद्रह है कि बुकर पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? झुम्पा लाहिरी, आशापूर्णा देवी, आर के नारायणन या अरुंधति राय। तो सही विकल्प यहाँ पे डी है कि अरुंधति राय जो हैं ये बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय थीं। और प्रश्न नंबर सोलह है कि भारत के पूर्वतम भाग में कौन से राज्य है? यानी कि भारत का जो सबसे पूर्वी हिस्सा है वहाँ पे कौन सा राज्य स्थित है? विकल्प है असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश या मणिपुर। तो इसके लिए आप मैप एक बार ज़रूर देख लें, याद हो जाएगा। बिल्कुल इजी है ये, अरुणाचल प्रदेश है। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर सत्रह है कि इंडोनेशिया की राजधानी है, इंडोसी इंडोनेशिया की राजधानी कौन सी है? बांडुंग, पापुआ, जकार्ता या कुआलालंपुर। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि इंडोनेशिया की राजधानी जो है जकार्ता है। और प्रश्न नंबर अठारह है कि भारत में सबसे प्राचीन पर्वतमाला कौन सी है? विंध्याचल, अरावली, हिमालय या सतपुड़ा। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि भारत में सबसे प्राचीन पर्वतमाला अरावली है। और प्रश्न नंबर उन्नीस है कि शंकुधारी या कोनिफेरस जंगल जो है किस प्रकार के वातावरण में पाए जाते हैं? सवाना, मेडिटेरियन, साइबेरियन या हॉट डेजर्ट। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे सी, साइबेरियन या जो शीत कटिबंधी जो जो शीत वाले एरिया होते हैं, ठंड एरिया होते हैं, वहाँ शंकुधारी वन पाए जाते हैं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि साइबेरियन वातावरण में शंकुधारी या कोनिफेरस वन जो है पाए जाते हैं, जिसमें चीड़, स्प्रूस, फर, देवदार के वृक्ष शामिल हैं। और प्रश्न नंबर बीस है कि एक फोटो सेल यानी कि प्रकाशीय सेल प्रकाश ऊर्जा को किसमें परावर्तित करता है? रासायनिक ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में, ऊष्मा ऊर्जा में या यांत्रिक ऊर्जा में? तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि विद्युत ऊर्जा में। और प्रश्न नंबर 21 है कि जब नमक को बर्फ के साथ सही तरीके से मिलाया जाता है तब बर्फ का घनत्व नमक से क्या होता है? कम होता है, बढ़ता है, वही रहता है या अनंत हो जाता है? तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा कि नमक का जो तब जो बर्फ़ का घनत्व है नमक से कम हो जाता है। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर 22 है कि थर्मामीटर में कौन सी धातु का उपयोग होता है?
N A C S H G या सी ए, यानी कि सोडियम, सीजियम, मरकरी या कैल्शियम। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा, एच जी या मरकरी या पारे का उपयोग किया जाता है थर्मामीटर में, तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर तेईस है कि दूध को पाश्चुराइज करने का उद्देश्य है, यानी कि दूध को पाश्चुराइज क्यों किया जाता है? सूक्ष्म जीवाणु को नष्ट करने के लिए, स्वाद और सुगंध बढ़ाने के लिए, खुराक को शुद्ध बढ़ाने के लिए या मिलावट जानने के लिए। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा कि दूध को पाश्चुराइज करने का उद्देश्य यह है कि सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट कर दिया जाए, तो सही विकल्प ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर चौबीस है कि मनुष्य के शरीर के पाचन तंत्र में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल, एमिनो अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल या हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है मनुष्य के शरीर के पाचन तंत्र में। और प्रश्न नंबर 25 है कि वातावरण के ऊपर के हिस्से का ओजोन स्तर हमें बचाता है, यानी कि जो ओजोन का लेयर है हमें किससे हम बचाता है? अंतरिक्ष किरणों से, पराश्रव्य किरणों से या अवरक्त किरणों से या पराबैंगनी किरणों से। तो सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा कि जो ओजोन है ये हमें पराबैंगनी किरणों से बचाता है, सही विकल्प डी। और प्रश्न नंबर 26 है कि विटामिन बी वन की कमी से निम्न में से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी, बेरी बेरी, मेरेस्मस या क्वाशियोरकर। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि berry berry vitamin B one की कमी से होने वाली बीमारी है। और प्रश्न नंबर 27 है कि निम्नलिखित विशेषज्ञों में से कौन महान गणितज्ञ तथा खगोल ज्ञानी था, यानी इनमें से कौन महान गणितज्ञ और खगोल विज्ञानी थे? आर्यभट्ट, बाणभट्ट, धन्वंतरी या वेताल बाती। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि जो आर्यभट्ट थे ये महान गणितज्ञ और खगोल शास्त्री थे। और प्रश्न नंबर 28 है कि गयासुद्दीन तुगलक ने किस वर्ष तुगलक वंश के साम्राज्य की स्थापना की थी? 1230 ईस्वी, 1305 ईस्वी, 1320 ईस्वी या 1390 ईस्वी। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि 1320 ईस्वी में गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना की थी। और प्रश्न नंबर 29 है कि किस कला को कैलीग्राफी कहते हैं? सुंदर चित्रकारी, सुंदर लेखन, सुंदर कविता या सुंदर स्थापत्य। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि सुंदर लेखन को कैलीग्राफी कहा जाता है। और प्रश्न नंबर 30 है कि राज राजेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? मैसूर में, एलोरा में, तंजावुर में या इंदौर में? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा तंजावुर में। ध्यान दीजिएगा, एक, एक राजे, एक राजा राजेश्वर मंदिर केरल में भी है। हालांकि यहाँ पे जो है सही विकल्प है वो तंजावुर है, जिसे कि बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। और 1010 यानी कि 1010 ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण चोल राजा राजराज प्रथम के द्वारा कराया गया था, है ना, राजराजेश्वर मंदिर का। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर 31 की बात करें तो प्रश्न नंबर 31 है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह कथन किन का है? लाला लाजपत राय, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, सरदार पटेल या महात्मा गांधी। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का यह कथन है। और प्रश्न नंबर 32 है कि 1930 में बिहार में किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? सी आर दास, स्वामी सहजानंद, मुजफ्फर अहमद या राजेंद्र प्रसाद। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। और प्रश्न नंबर 33 है कि नील दर्पण के लेखक कौन थे या कौन हैं? शरद चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ ठाकुर या दीनबंधु मित्रा। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि दीनबंधु मित्रा के द्वारा नील दर्पण नाटक लिखा गया था। और प्रश्न नंबर 34 है कि ग्राम पंचायत चुनाव के लिए यानी कि पंचायत चुनाव के लिए योग्य व्यक्ति के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु सीमा क्या है? यानी कि चुनाव में कौन व्यक्ति जो चुनाव के लिए न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित की गई है क्या है? 21 वर्ष, 18 वर्ष, 25 वर्ष या 30 वर्ष। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि चुनाव के लिए, चुनाव लड़ने के लिए ग्राम पंचायत में जो न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है वो 21 वर्ष की गई है। 18 वर्ष जो है वोट डालने की उम्र है और 25 वर्ष का व्यक्ति लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है और 30 वर्ष का व्यक्ति राज्यसभा के लिए चुनाव लड़ सकता है। और प्रश्न नंबर 35 है कि बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार के पंचायत राज की संरचना की सिफारिश की थी? दो स्तरीय, तीन स्तरीय, चार स्तरीय या स्थानीय आवश्यकता अनुसार। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि बलवंत राय मेहता के द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज संरचना की सिफारिश की गई थी। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर 36 है कि किसी राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद या राज्यपाल। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, राज्यपाल। और प्रश्न नंबर सैंतीस है कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान या जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो विकल्प है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या राजस्थान। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है और यह भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। और प्रश्न नंबर अड़तीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य नमक का स्रोत है? यानी कि जो नमक खाते हैं हम लोग, उसका सामान्य स्रोत क्या है? बॉक्साइट, हैलाइट, कैल्साइट या पायराइट। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि जो हैलाइट है, जिसे कि समुद्री जल हो, जो होता है, ये सामान्य नमक का स्रोत होता है। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर 39 है कि मनुष्य के मूत्र में कौन सा एसिड पाया जाता है? Uric acid, malic acid, lactic acid या टैनिक एसिड? तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि ये यूरिक एसिड होता है। और प्रश्न नंबर 40 है कि श्वेत रक्त कणिका या डब्ल्यूबीसी यानी कि वाइट ब्लड कार्पसल्स का क्या कार्य है? पोषक तत्वों का वहन करना, संक्रमण से लड़ना, ऑक्सीजन का वहन करना या बल प्रदान करना। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि श्वेत रक्त कणिका का मुख्य कार्य है संक्रमण से लड़ना, यानी कि बाहर हमारे शरीर की रक्षा करना। और प्रश्न नंबर इकतालीस है कि सबसे बड़ी धमनी या आर्टरी किस नाम से जाना जाता है? धमनिका, फुफ्फुस धमनी, महाशिरा या महाधमनी? तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि महाधमनी या ए एओर्टा इसे कहा जाता है। और प्रश्न नंबर बयालीस है कि सोडियम कार्बोनेट का व्यापारिक नाम है। धोने का सोडा, नीला थोथा, कास्टिक सोडा या सिंदूर। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा धोने का सोडा, यानी कि सोडियम कार्बोनेट को धोवन सोडा या धोने का सोडा भी कहा जाता है। और प्रश्न नंबर तिरालीस है कि शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी, तपेदिक, सूखा रोग या घेंघा। तो घेंघा होता है आयोडीन की कमी से, जिसे ग्वाइटर भी कहा जाता है। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर चवालीस है कि शारदा सिन्हा को किस वर्ष में बिहार केसरी पुरस्कार सम्मान प्रदान किया गया? 2023, 2020, 2021 या 2018? तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि इन्हें वर्ष 2023 में बिहार केसरी पुरस्कार सम्मान प्रदान किया गया। और इसी के साथ बहुत सारे लोगों को भी यह पुरस्कार प्रदान किया गया था, जिसमें हमारे बिहार के जो खान सर हैं उन्हें भी यह पुरस्कार प्रदान किया गया वर्ष 2023 में। और प्रश्न नंबर 45 है कि बिहार का पहला रामसर स्थल कांवर झील है, इसे यह दर्जा किस वर्ष मिला? यानी कि बिहार का जो पहला जो रामसर स्थल है उसका नाम कांवर झील है और यह है बेगूसराय जिले में स्थित है। बताना है कि इसे यह दर्जा किस वर्ष मिला, यानी कब इसको शामिल किया गया, 2022 में, 2019 में, 2020 में या 2018 में। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि इसे सन 2020 में शामिल किया गया या 2020 में इसे यह दर्जा मिला। सही विकल्प सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर छियालीस है कि वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, बिहार में या पश्चिम बंगाल में? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो है बिहार में स्थित है। और प्रश्न नंबर सैंतालीस है कि हजारीबाग में बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन कब हुआ था? 1921 में, 1923 में, 1922 में या 1924 में? तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि हजारीबाग में बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का जो सोलहवां अधिवेशन हुआ था यह वर्ष 1921 में हुआ था।
और प्रश्न नंबर 48 है कि पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा का स्थापना किसने किया? रेवती नाग ने, यदुनाथ सरकार ने, सचिंद्रनाथ सान्याल ने या मजहरुल हक ने? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा पटना में 1913 में अनुशीलन अनुशीलन समिति की एक शाखा का स्थापना किया गया। और प्रश्न नंबर उनचास है कि असहयोग आंदोलन के समय बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? स्वामी विद्यानंद ने, राजकुमार शुक्ल ने, श्री कृष्ण सिंह ने या जे बी सेन ने? तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा कि असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसानों का नेतृत्व जो है स्वामी विद्यानंद जी के द्वारा किया गया था। ठीक है, और सन इसमें पचासवां प्रश्न है कि बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया? श्री कृष्ण सिंह ने, रामलाल शाह ने, बंकिम चंद्र मित्र ने या सचिंद्रनाथ सान्याल ने? तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह ने। और प्रश्न नंबर इक्यावन है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च घनी आबादी यानी कि सबसे अधिक घनी आबादी जो प्रति वर्ग किलोमीटर दर्ज की गई है, कौन सा जिला है वो? वैशाली, शिवहर, दरभंगा या पटना? तो सही विकल्प यहाँ पे हो जाएगा शिवहर। ठीक है कि शिवहर जिले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है और यह 1880 है। जबकि अगर हम वैशाली की बात करें तो वैशाली में 1717 है और दरभंगा जिला की बात करें तो दरभंगा में 1728 है और पटना जिला की अगर हम बात करें तो यहाँ की जो जनसंख्या घनत्व है वो 1823 है वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार। और प्रश्न नंबर बावन देखिए, प्रश्न नंबर बावन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि मोइन उल हक स्टेडियम जो कि पटना में स्थित है उस पर कितने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेले जा चुके हैं। ये सवाल यहाँ पे इसलिए पूछा जा, मतलब हमने पूछा है आपसे क्योंकि अभी वहाँ रणजी मैच हो रहा है, जो पहला मैच अभी हुआ है बिहार और मुंबई के बीच। तो चूँकि ये गौरव की बात है हमारे लिए कि यहाँ पे मतलब बहुत दिन के बाद हो रहा है मैच, तो यहाँ पे इससे पहले अंतर्राष्ट्रीय मैच भी हो चुके हैं, तो वो आपको बताना है कि मोइन उल हक स्टेडियम जो कि पटना में स्थित है उस पर कितने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेले जा चुके हैं, एक, चार, तीन या सात। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि मोइन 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 उल हक स्टेडियम पर अब तक तीन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेले जा चुके हैं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार में इस बार, बिहार स्पेशल में हो सकता है इसको पूछ दे क्योंकि इस बार वहाँ रणजी खेला जा रहा है अभी, है ना। तो प्रश्न नंबर तिरपन देखें तो प्रश्न नंबर जो तिरपन है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम बिहार में कब लागू हुआ? 5 सितंबर 2013, 1 अप्रैल 2014, 1 फरवरी 2013 या 1 फरवरी 2014। तो सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा कि 1 फरवरी 2014 को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम बिहार में लागू हुआ। और प्रश्न नंबर चौवन है कि बिहार का प्रसिद्ध सिंहेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? मधेपुरा, रोहतास, भागलपुर या गया? तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि मधेपुरा जिले में स्थित है ये मंदिर। और प्रश्न नंबर पचपन है कि संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन, जिसे कि अंकटाड कहा जाता है, का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस, वियना, जिनेवा या ब्रुसेल्स? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है ये अंकटाड का मुख्यालय। और प्रश्न नंबर छप्पन है कि स्वतंत्र भारत की पहली रक्षा, पहली महिला रक्षा मंत्री कौन थी? निर्मला सीतारमण, सरोजिनी नायडू, सुषमा स्वराज या इंदिरा गांधी? तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि स्वतंत्र भारत की पहली महिला रक्षा मंत्री जो थी वो इंदिरा गांधी थी। तो सही विकल्प डी। और प्रश्न नंबर संतावन है कि बैंकिंग लोकपाल योजना भारत में पहली बार कब लागू हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में या उन्नीस सौ संतानवे में? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। और प्रश्न नंबर अंठावन है कि गुप्त संधियों की नीति किसने अपनाई? मेटरनिख ने, बिस्मार्क ने, लॉयड जॉर्ज ने या वुड्रो विल्सन ने? तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि गुप्त संधियों की नीति जो है बिस्मार्क के द्वारा अपनाई गई थी, क्योंकि भारत के पड़ोसी देश से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं उसके हिसाब से है ये। और प्रश्न नंबर उनसठ है कि मगध की राजधानी कौन सी थी? प्रतिष्ठान, वैशाली, गिरिव्रज या चंपा? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा, गिरिव्रज या राजगृह। और प्रश्न नंबर साठ है कि भारत में कितने राज्य तट रेखा तट रेखा से लगे हुए हैं? यानी कि ऐसा भी पूछा जा सकता है कि भारत के कितने राज्यों की सीमाएँ समुद्री, समुद्र से लगती हैं? सात, आठ, नौ या दस। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि भारत के नौ राज्यों की सीमा जो है समुद्री तट से लगती है, जिसमें नौ राज्यों में शामिल है गुजरात, मतलब हम इनको क्रम बाय याद करें, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल। इसके अलावा दो केंद्र शासित प्रदेश भी हैं जिसमें शामिल है दमन और दीव और पुदुचेरी। ठीक है, सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर इकसठ है कि भारत में सेवा कर किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में, छियानवे संतानवे में या उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में या उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में?
तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि भारत में सेवा कर या सर्विस टैक्स जो है ये उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में प्रारंभ किया गया था और यह एक जीएसटी का हिस्सा हो गया है। और प्रश्न नंबर बासठ देखें तो प्रश्न नंबर बासठ है कि रेगुर नाम है, यानी कि किस मिट्टी को रेगुर नाम से जाना जाता है? लाल मिट्टी को, काली मिट्टी को, कछारी मिट्टी को या लेटराइट मिट्टी को? तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि काली मिट्टी को रेगुर नाम से भी या रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। और प्रश्न नंबर तिरसठ है कि विश्व की सबसे ऊंची चोटियाँ किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? प्राचीन मोड़दार पर्वत, नवीन मोड़दार पर्वत, अवशिष्ट पर्वत या ब्लॉक पर्वत। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि नवीन नवीन मोड़दार पर्वत या नवीन वलित पर्वत जो है इसमें, यानी इस प्रकार की पर्वतों में विश्व की सबसे ऊंची चोटियाँ पाई जाती हैं। इसका सिंपल उदाहरण है हिमालय, जो माउंट एवरेस्ट है वो ये नवीन वलित पर्वत या नवीन मोड़दार पर्वत में स्थित है। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर चौंसठ है कि निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन का प्रावधान किया गया है? यानी कि वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 280, अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर, अनुच्छेद दो सौ अड़सठ या अनुच्छेद दो सौ पैंसठ। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है और यह भाग 12 में इसके बारे में विवरण दिया गया है। ठीक है, तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर पैंसठ है कि भारत का प्रधानमंत्री किसी के प्रति जवाबदेह है? मंत्रिमंडल, राष्ट्रपति, लोकसभा या राज्यसभा? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि भारत का प्रधानमंत्री जो है वो लोकसभा के प्रति जवाबदेह या जिम्मेदार होते हैं। तो सही विकल्प सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर छाछठ है कि आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? रदरफोर्ड, आइंस्टीन, लेवोजियर या सीवी रमन? तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि लेवोजियर को आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक कहा जाता है। और प्रश्न नंबर सड़सठ है कि कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट हैं कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट, बिस्मुथेट या सल्फोनेट। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, सल्फोनेट। और प्रश्न नंबर अड़सठ है कि टूटी हुई हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग किया जाता है, ये क्या होता है? बुझा हुआ चूना, कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम ऑक्साइड या जिप्सम। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि यह जिप्सम होता है। और प्रश्न नंबर उनहत्तर है कि सिरके का रासायनिक नाम है मेथेनॉल, एथेनॉल, एसिटिक अम्ल या एथिल एसीटेट। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि सिरके का रासायनिक नाम जो है एसिटिक एसिड या एसिटिक अम्ल है। और प्रश्न नंबर सत्रह है कि सॉरी सत्तर है कि कार के बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल है एसिटिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा कि सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी कि कार की बैटरी में जो अम्ल प्रयोग किया जाता है वो सल्फ्यूरिक अम्ल है। तो साथियों ये था bihar SSC inter level 2023-24 के लिए हमारा Model Question Paper Set, और उम्मीद करता हूँ कि ये आपकी तैयारी को कुछ हद तक और इम्प्रूव कर सके और कितने तैयार हैं आप, आप इससे जांच सकें। तो बस इन्हीं सब बातों के साथ नमस्कार, जय हिंद। बाकी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।